आज सरीम पाशार सहाब जो रॉम टेबल कॉन्फरेंस रखे हैं उसमें अलहम्दलिल्ला शेहर के और स्टेट के काफी कर्मन हजरात आए वे हैं यहां पे और आप सब चीज़ बोल दिये हैं मैं सिर्फ अपना व्यू दूँगा इस पे आप दस मुस्ली में मेलेज बोले अप प्लान ओप एक्शन में आपको यह बोड़ूगा कि अब हमारे को के सिर्फ से कुछ पूछ नहीं है इसी लिए पूछ नहीं है कि हम इतने जितने चीज़ रखे यह या तो नई गौर्नमेंट दे सकती हैं उनको या हम यह किसी के मेनिफ पिस्टों में देखे उसको वोड़ डालवा सकते हैं यह हमारा काम है क्योंकि हम यह पूछ नहीं सकते हैं टाइम उतना नहीं है हम एक्सपोस कर सकते हैं KCR के विडियो जैसा के 10 MLS नहीं दिये उन्हों रिजर्वेशन नहीं दिये और 10,000 क्रोड़ा बजट बोल रही उन्ह पिर कमिशनरेट के लिए मैं आपको बताओंगा कि हमको एक्सपोस करना है KCR साफ कमिशनरेट के लिए श्यादगर में गुले एक एलान करे थे कि मैं 12% रिजर्वेशन देता हूँ नहीं दिये दूसरी चीज के सियार साफ एलान करे थे कि मैं वक को जुडिशल पावर दू ये एक चीफ मिनिस्टर का अपने मेनिफिस्टों का एलान था जो एक तफ़े से लुड़ करे थे आप सबसे जादा लोगों को मानूं है कि मुस्लमानों की सबसे बड़ी अगर कोई जायदाद है तो दरगा उसे इचाव अली रहमत लाले की जमीन है उसके वास्ते के सियार करेडी साब के दौर में नहां हो गए थे 400 करूर रुपे केस यार साहब सुप्रीम कोट में अपने आला वकीरों को लगा कर ये के अथेंटिक डॉकुमेंट्स के साथ बलो दालके इसमें पार्टी बनाए एक पार्टी है तेलंगारा स्टेट गौर्नमेंट दूसरी मनें दोनों केस लटें ना इसमें कोई लैंको वाला है ना कोई डेलाइड वाला है ना कोई MNC कंपनी है यह केस लटेंगी चीफ मिनिस्टर सब बख़बोट से और अपने आला वकीरों को लगा कर बंगोट के लकिल और को बंगशीन आज तक कोई नहारे और कोंग जीतें? अरे हम लैंड को हार गए हम लैंड को हार गए केसीर साफ भी बोरें लैंड को हार गए अपबर उदी नोवेसी साफ एसेमली में बोरें साफ रिवी पेटिशन डालिए अरे भाई खीच लिए तुम ले लिए तुम अब रिवी पेटिशन किसे ने डालेंगे एक एफिडेमिट देना है, इस पे भी अगर एक मेनुफिस्टर में आप अगर अपने आट करें, हमाँको वापस दो, आप नागर चलाते में तेर्गू में, हमारी ये पांच करोड की, पांच लाग की जमीन हैं, आप हमाँको वापस दो, और जितनी खाली है, इमिटेटली म पांच में तो बोले, ये नहीं दिये, ये जुटिशन पावर का मैं आपको रिजल्ट बता रहा हूँ, उसके बात, फिर आप, रिजिडेंशिल स्कूल बोले, मैं रिजिडेंशिल स्कूल का इंटरनल सर्वे देरों आप लोगों को, रिजिडेंशिल स्कूल में, नॉन रिजिडेंशिल स्कूल में बोलना, मैंनॉरिटी रिजिडेंशिल स्कूल दोर एक्टदार राजशार रेटरेटिम साब में भी था, शाधी मुपारफी राजशिकरिटी साब के दौर में भी थी, कॉंगरेस के टाइम भी थी, सिर्फ इसको थोड़ा चेंज करें, और वफ के लैंड पे मनावाँ वफ को किराया आता, वफ की प्रॉपर्टी भी सिक्यूर्थी अपोइट करिए, वफ के लैंड पे मनाईए आप, रेसिडेंशिल स्कूल, दूसरी चीज यह पूरे जितने टी आरेस के आसामी है, उन लोगों के बिल्डिंग से, मैं राइट टी इन फॉर्मेशन के साथ यह चीज बोड़ो, जितने मैक्सिमम बिल्डिंग से, यह टी आरेस के लीडर्स के हैं, या उनके हामी लीडर्स के बिल्डिंग से, जिसको आठ लाग, दसलाग रुपे महाना किराया आ रहा, एवन केटरिंग भी जो उसकी जारी, वो भी वो लोग है, तो यह बिसनस उनको मिल रहा है, आप उसके बाट डबल बेडरूम है, डबल बेडरूम आज तक मही बिले हमारे को, ना आज तक हम उसकी पहर भी करें, और उसके बाद आफ के खबरस्तानों की प्लेस, उनको दींगे कासे, खबरस्ताना उनको तोर दे रहे हम जाके प्रॉपर्टी जो हुसें शावली रह्मतुलाली की प्रॉपर्टी थी वो कोई नहीं के सीयार साथ लूटे एक लूटने वाला आपको कुछ बात सकता क्या जो आपका बचाने का वादा करा वो आपसे खीच ले रहा आपका खून चूच ले रहा उन्हें आपको क्या दिंग और उसके बाद आप देखिए इफ्तार पार्टी है इफ्तार पार्टी में पचास से साथ करोड़ में हकीकत इस्तेमान हो रहें ना कोई मुस्तेख खारा कॉंट्रेक्ट में उनके लोगों को मिल रहा जैसा सलीम भाशा बुलें भूडिंग्स भी उनके लग रहे हरो चीज पर उसकी पाकिंग हो रही है मिलका ने उतनी तक इनफॉर्मेशन है तो 68 जॉब्स है बताएगे कि तो को जॉब्स मिलें गॉर्रेमेंट जॉब्स निजामबाद में 2000 जॉब्स है लिचल में रंगानेटी में 1500 जॉब्स है करीम नगर में ऐसा पूरी 336 की है लिस्ट इसमें से माइनोरीटी को क्या जॉब्स मिलें हमार्ण हम सवाल नहीं कर सका है अब यह तो हमारे उन्वान थे अब हमको केसियार साफ जो देते वो लेते वो नहीं दिया हमको एक्सपोस करना है मैं आपके साथ पूरे 33 डिस्टिक्स में मैं हमारी पूरी टीम जितने हम खयाल होगे एक-एक डिस्टिक में जाके एक्सपोस कर सकते मनने का टाइम केसियार साफ से खतम हो गया मनने का टाइम बिल्कुल खतम हो गया अग उनको का हचीज बताना है अगर उनने कुछ चीज नहीं दे सकते तोड़े दिन में येक्शन कोड लग जाता तो हम बार बार धुका नहीं खा सकते अब मैं आपको बताता हूँ उनके जो बेसिक वादे थे हमारे वास्ते हम को उन्हों बोले थे कि इस्लामिक सेंटर मुसलमानों के लिए हाइटेक्षिटी पर तस्रिक पर देतों बोले थे उनके हाम ही अभरेते अद्वर्दीन ओएसी साथ आप हम पूरे जाएंगे फ्लेकाड्ज लेंगे हाईटेक सिटी पे ठेरेंगे हाँ चौरस ने पे हाँ और सिगनल पे ठेर के बूलीगे कि भाई, यहाँ पे इसलामिक सेंटर की लैड़ का है शम्शाबाद एरफोट पे यहां तक हमको हाजियों से भी मिल नहीं दिये शम्शाबाद एरफोट जाके ठ्टेल के पूछेंगे हम के भाई जो आप हमारे हाजियों के लिए रूबाद बना के देते बोले ते आपको मैं बता दू जो आप हजहाूस की विय标 ऊबर बिल्डिंग कर रहे है व किराये पे है वह वंपोर्ट की बिल्डिंग है हाजियों का जो किराया हो दो तो हाजियों की लिएभी बिल्ड जो है आप देछे को लिए नहीं दिए 50,000 से आप चांगीलफिरा दरगा टोई करोंगे लेकिन ने ने जो उनके पॉइंट से मैं वो बोल रहा हूं अगर आप भेतर बोलते आप बोलो लेकिन उनके जो पॉइंट से देखिए इस अजार लोग लोंस के लिए डाले साथ करोंड रुपे करोंगे सलीम भाशा साथ फंदरा सो रुपे परत में क्यों खर्चा तो य예 आपसे इंसाफ ही नहीं हो रही है आपको बेवखुब बना रही है यह एक्सपोस करना है उनको आज यह प्लैटफॉर्म पे जिदने लोगा है हर पार्टी से वावस्ता है लेकिन हम एक कौन की बाद कर रहे हैं एक हमारे जस्टिस की बाद कर रहे है तो आँख खु में को बोचेक्ते में को ना दिन दर सकते हैं या मैं आपको ना दिन दर